नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, kosal rojgar Nigam के तहत लगे हुए बहुत सारे कर्मचारी साथियों ने मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचकर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी जी से मुलाकात की है। देख लीजिए यहाँ पर मुलाकात में क्या कुछ बातचीत हुई है और क्या कुछ आश्वासन दिया गया है और कहाँ तक बात पहुँची है कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने के संबंध में, इस बारे में भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। थोड़ा सा जो डिटेल निकल कर सामने आई है, आइए जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें बताया गया है haryana kaushal rojgar Nigam कर्मचारियों ने मांगों को लेकर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी से की है मुलाकात। तो दोस्तों ये मुलाकात हुई है मुख्यमंत्री आवास पर चंडीगढ़ में। जी हाँ, कबीर कुटीर आप लोगों को पता होगा मुख्यमंत्री आवास का नाम रखा गया है, तो उसी में वहां पर जो कर्मचारी उनसे मिलने के लिए पहुंचे हुए थे। मुख्यमंत्री ने कर्मचारियों की मांगों को ध्यान से सुना और कार्य योजना तैयार करने का आश्वासन भी दिया। प्रवक्ता ने बताया कि चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री निवास पर haryana kaushal rojgar Nigam के तहत कार्यरत विभिन्न वर्गों जैसे माली, सेवादार, चालक, लिपिक, वेटर व अन्य श्रेणी के कर्मचारियों ने मुख्यमंत्री से अपनी मांगों को लेकर मुलाकात की है। उन्होंने अनुरोध किया कि haryana kaushal rojgar Nigam के तहत कार्यरत विभिन्न कर्मचारियों को सरकार द्वारा बनाई जाने वाली नीतियों के तहत नियमित किया जाए ताकि वे अपना व अपने परिवार का भविष्य उज्जवल कर सकें। कर्मचारियों ने मुख्यमंत्री का मुलाकात के लिए धन्यवाद भी किया है। तो साथियों यहाँ पर इनको आश्वासन दिया गया है कर्मचारियों को कि भाई जो है आप लोगों के लिए काम जरूर किया जाएगा, पॉलिसी जरूर तैयार की जाएगी। दूसरा यहाँ पर भी आप लोग देख पा रहे हैं, ये जो खबर है ये खबर है जागरण की, पक्का करने के लिए सीएम से मिले हैं कर्मचारी, और ये खबर है दैनिक सवेरा की, आप लोगों ने देख ही लिया। लेकिन दूसरी तरफ अब तक हुआ क्या है, गलियारों में चर्चा क्या है, वो भी देख लीजिए। इस खबर पर नजर डालिए। आप लोगों को पता होगा तीन चार दिन पहले जो मीटिंग थी आ, कैबिनेट की, उसमें ये उम्मीद जताई जा रही थी भाई कोई ना कोई रेगुलराइजेशन पॉलिसी पर सैद्धांतिक फैसला लिया जा सकता है और जो रिटायरमेंट की आयु है अट्ठावन से साठ साल की जा सकती है, लेकिन दोनों में से कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन हुआ क्या है अब तक वो जान लीजिए। यहाँ पर बताया गया है, ये देख लीजिए, यहाँ पर गलियारे में कहा जा रहा है कि वास्तविकता तो यह है कि अभी तक राजनीतिक स्तर पर यह सैद्धांतिक फैसला ही नहीं हुआ है। रेगुलराइजेशन पॉलिसी अगर बनानी है तो उसे क्या-क्या, यानी कि उसमें कौन-कौन शामिल होगा। अभी तक अफसरों ने रेगुलराइजेशन पॉलिसी के बारे में आए अदालती फैसलों और पहले जारी हो चुकी पॉलिसी के बारे में ही स्टडी की है, यानी कि नई पॉलिसी के बारे में अब तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। हालांकि अब तक सिर्फ जो पुरानी पॉलिसी है उनको पढ़ा गया है अफसरों के द्वारा, उसका ही थोड़ा सा जो है एक तरह से स्टडी की गई है कह सकते हैं, और जो अदालती फैसले हैं उनको देखा जा रहा है। तो तीन चार बार अफसरों की मीटिंग भी हो चुकी है, मगर जब तक मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ये नहीं बताएंगे कि कितने साल तक की अस्थायी सेवा वाले कर्मचारियों और किस कैटेगरी के कर्मचारियों को रेगुलर करना है, तब तक पॉलिसी बन ही नहीं सकती। यह सैद्धांतिक फैसला अभी तक नहीं हुआ है। यानी कि मुख्य जो फैसला है वो यही है कि भाई कितने साल वालों को इसमें ऐड करना है, भाई पाँच साल वालों को पक्का करना है, तीन साल वालों को, या फिर सात साल वालों को, दस साल वालों को। जब तक ये नहीं होगा तो चीज़ें के दायरे में कैसे आएंगी, एक क्राइटेरिया कैसे बनेगा। भाई अगर मान लीजिए सर जो है मुख्यमंत्री साहब जो परमिशन दे देते हैं भाई तीन साल वालों को पक्का करो, ठीक है, तो तीन साल जब एक क्राइटेरिया बन गया भाई, फिर ये देखेंगे भाई तीन साल में कौन कौन आते हैं, तभी तो काम आगे बढ़ेगा। लेकिन अब तक ये ही डिसाइड नहीं हुआ है भाई जो है कितने साल वालों को पक्का करना है, किसके लिए पॉलिसी बनानी है। तो यह सैद्धांतिक फैसला अभी तक नहीं हुआ है। इसी तरह अट्ठावन से साठ साल करने बारे भी कोई चर्चा नहीं है। और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने दैनिक सवेरा के पूछने पर सिर्फ इतना ही कहा कि जब भी होगा, यानी कि जब भी ये फैसला लिया जाएगा, पक्का करने के बारे में बोल रहे हैं भाई, जब भी, भी ये फैसला लिया जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा, आपको यानी कि मीडिया को बता देंगे, सिर्फ यही कहा गया है। तो अब आप लोगों के सामने क्लियर हो गया होगा भाई सरकार इस पर क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही है, सरकार का क्या कुछ स्टैंड है। तो आप लोग अब क्लियर तरीके से सोच सकते हैं, समझ सकते हैं भाई सरकार ने अब तक क्या किया है और आश्वासन दे रहे हैं तो किस भरोसे पर दे रहे हैं। बाकी आपके अपने क्या विचार हैं साथियों, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। मामला आप लोगों के सामने क्लियर हो चुका है सारा का सारा, सरकार क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही है। तो साथियों ये अपडेट आप लोगों के लिए थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.